और कोई से भी बोटल में भर सकते हैं लेकिन ये मिल्ची वड़ा अचाल ही होना चाहिए ये मैंने बन ये दादी ने और ममी ने बनाया है मिलके इसलिए आप भी ट्राइ करना इसको होती मजाएंगे तो और इससा कोओगे तो इच्टे मिल्ची लाइगी तो फिर इस्ती सुपाइस थी है जिए आप मेनी को ट्राय करना हमें तो आइसी लगेगी लार्मेट्स रदा दिया तरे लार्मेट्स फिर उसे पहले सीख लो फिर इसमें आचाड़ा दो फिर नमत डाल दो फिर उसको है न एक डपी में रुके दस मिनिट के लिए छोड़ दू फिर उसको रखो और फिल हिलाते जाओ हिलाते जाओ ये बन गई और शार और सब्सक्राइब करो हम आते हैं इसकी और वीडियो कि टक टकली बाई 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 नहीं सब पर ट्राइप करना और बहुत स्पाइसी होने वाली है जबन के रहना बहुत स्पाइसी है टक टकली बाई बाई असलाम अलेकुम वेलकूम बैक टू मै चैनल आज हम हरी मीच का अचाह डालने जा रहा है इसके लिए मैंने 400 ग्राम के करीब मैंने हरी मीची ली है इसको मैंने इस तरह कट कर ली और इसमें 2 एन अहाफ चम जिसमें मैंने नमा कैट किया है और दो नीबु गरस में इसमें एट करऊंगे आचलेक दperform कर रहे हुए देखिए नीबु गरष्म मै टे कर रहे है इसमें दो बड़ी साइज के लिए। यहाने में बहुत ही यमी बहुत ही टेस्टी लगता this the earth of man इससे निकाला यापको बताया इस तरह मैंने नीव गरस निकाला अब अब इस अच्छे से मिक्स कर लिए रख देंगे इसको एक दूबर हम चला देंगे अब हमने इसमें 3 चमश्ब कर लिए 3 चमश्ब आइ लिए 1 टीश्पून हमने दानविथी लेंगे owe are yeah कि अ में दाना मिति पताना बूल गई दाना मिति नायट कर लिया इसक इसको दर्ण है इनес तरह पीष लिया हाफ टीजपून हमने कलोंजी लिए हाफ टीजपून हमने रेच चिली पॉड़र लिया वन टीजपून हम इसमें हल्दी पॉड़र रेट करेंगे हाफ टीस्पून हम इसमें धनिया बॉडर लेंगे आप चाहिए तो खड़ा धनिया भी एट कर सकते हैं मैंने हाफ टीस्पून लिया है बस धनिया नमक लेंगे हाफ टीस्पून के करीब अब हम यह सारे मसाले हमने ओवर नाइट मिर्ची को रखा था हमने दिन के 12 वजे तक हमने इसको इस तरह ही रखा है ओवर नाइट वजे तक दिन के इसके बाद हमने इसमें सारे मसाले एट कर लिए यह वन टीस्पून हमने कश्मीरी पॉडर एट किया है ताकि इसका कलर अच्छा आए अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप जरूर इसे ट्राइ करें यह खाने में बहुत बड़ी है अब वो टेस्टे रखती है इसमें ओईल की जरूरत नहीं यह बिना ओईल के हमने मिर्ची का चाह डाला है वो जट पर इंस्टेंट हमने बनाया अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे दो दू दिन बाद आप इसको खाने की शुरू कर सकते हैं यह एक सइट डेस की तोर पे है बहुत बढ़ी है पराटे के साथ कहय है दाल चाहूल के साथ सबसीओं के साथ कहय है जिसके साथ चाहे है आप यह अच्छा का सकते हैं कांच के बरनी में हमने यह बिल्कुल सूखियों से अच्छे सा वाश करके सुखा के हमने इसको दूप लगा के और इसमें हमने मिर्ची भर लिए दो दिन बाद हम इसे खाएंगे